वेल ही गाइस विल्कम बैक टो में चैनल तो बात कर रहे हो मैं सियल पड़ी निती की पड़ी निती में हाई गोंच जामा के साथ जहां एक तब इदा दिखाता है कि पड़ी अपना फैसला सुना रेती और तोड़ देती है रिष्टा संजू से वह इदा संजू भी मानता है निती को और नीती के बच्चे को वह इदा नीती के बच्चे के लिए गुरिंदर रखती है एक बहुत बड़ा शर्त लेकिन अब इदा संजू मान जाता है और बोलता है गुरिंदर को कि मैं नीती से शादी करने के लिए रेडी हूँ और इदा पड़ी भी समझाती है संज कि तुम्हारा इस जिंदेगी से जुड़ी भी नहीं है और हमारा साथ यही तक था वह इदर संजु मान जाता है और बोलता है कि मैं नीती से शादी करने के त्यार हूँ लेकिन मेरी एक शर्त है जब इस दुनिया में ये बच्चा आ जाएगा तुम्हें नीती से ले लूँगा डिवास और वही उस समय कोई रोपनी पाएगा वह इदर सबी जटका लगता है सबी घरवालों को और उसको लगता है कि ये क्या पूर रहा है संजु क्या होगी शादी और नीती ये संजु की वही क्या होने वाल है जब सच आएगा नीती का सब के सामने और लाएगी पड़ी उसकी खुद की बेस्ट फ्रेंड वही उसके बाद पड़ी को भी पता चलेगा नीती की असलियत और कि संजु को बताते टाइम बहुत देर हो जाएगी या इस वशादी के बंदन में बन जाएंगे संजु और नीती और होने वाल है कुछ बवाल जहां एक तब हमें पता चलेगा पड़ी को पता चलेगा नीती की असलियत और नीती की सारी कांड तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगए तब लिस लाइक शेयर सब्सक्राइब और कॉमेंट कीज़ेगा और आगे की अपडेट्स के लिए मेरे चैनल में जुड़े देगा जब तक के लिए थैंक यूँ